पांच राज्यों में वोटिंग के बाद अब सबको इंतिजार है दस मार्च का जब रिजल्ट आए साथ मार्च को आए कुछ एक्जिट पोल की माने तो कुछ राज्यों में बराबरी का मुकाबला दिख रहा है ऐसे में वहां सरकार बनाने के प्रोसेस में राज्यपाल की एहम भूमिका होगी अब चर्चा है कि इन राज्यों में इस रिजल्ट के बाद राज्यपाल कोई खेल कर सकते हैं इस तरह की चर्चा की खास वज़ा ये है कि पांच चुनावी राज्यों में से चार राज्यों के राज्यपाल बीजेपी बैक्ग्राउंड से आते हैं इस दोरान दो छात्राएं नर्मिदा नदी में गिर गई। उन्हें डूपता देख बिनावक्त गवाय खुद प्रिमसिपल भी नदी में कूद पड़ी। और दोनों को बाहा निकाल लाई। यह प्रिमसिपल थी आनंदी बेन पटे। आनंदी बेन के पती मफद भाई पटेल उन दिनों बीजेपी के बड़े नेता थे। ऐसे में नरेंद्र मोदी और शंकर सिंग वाघेला ने आनंदी बेन को भी बीजेपी से जुड़ने के लिए कहा। उसी साल आनंदी बेन बीजेपी में शामिल हो गई और गुजराद प्रदेश महिला मोर्चा की अध्यक्ष वनी थे। फिर 1994 में वो गुजराद से राजसवा सांसद रही। साल 1998 में विधायक और प्रदेश की सिक्षामंत्री वनी। साल 2014 में मोदी के गुजराद सिय की कुर्सी छोड़ने के बाद आनंदी बेन पटेल को जिम्मेदारी दी गई। उनका पूरा राजनितिक करियर वीजेपी और खासकर नरेंद्र मोदी के साथ ही वीता है। उत्रप्रदेश की राजपाल बनने से पहले वो मद्रप्रदेश और छक्तिस गड़ की राजपाल काफी बवाल मचा और पुरोहित को माफी मांगनी पड़ी। बन्वाली लाल पुरोहित इस वक्त पंजाब के राजपाल है। वो महरास्ट के विधर्व जिले के जाने माने नेता हैं। उन्होंने अपने राजनितिक करियर की शुरुआत कॉंग्रस पार्टी से की। साल 1978 म पहली बार नागपुर इस्ट से विधायक चुने गए। इसके बाद 1984 में वो आठवे लोगसभा चुनाओ के दौरान कॉंग्रस पार्टी से सांसत बनी। 1999 में वो कॉंग्रस छोड़कर वीजेपी में शामिल हुए। 2003 में विधर्व राज्य पार्टी के नाम से पार्टी बनाई। 2009 में वीजेपी में शामिल होकर लोगसभा चुनाओ लड़ा लेकिन हार गए। अगस 2016 में बनवारी लाल को असम का गवर्नर न्यूक्त किया गया। फिर 2017 में वो तमिलनाडू के गवर्नर न्यूक्त हुए। 27 अगस 2021 को वो पंजाब के गवर्नर न्यूक्त किये अब बाद गोवा की। कोरोना महामारी की वजह से मार्च 2020 में लगे लॉकडाउन के दौरान पी-एस श्रीधरन पिल्लाई नाम के एक शक्स में चार महीने में 13 किताबे लिख दी थी। यही शक्स वर्तमान में गोवा के राजपाल है। अक्टूबर 2019 में श्रीधरन पहली की बार केरल और लक्ष्वदीप में बीजेपी ने संयुक तुरूप से दो लोगसबा सीथ जीती। 2018 में एक बार फिर से उन्हें बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने उख किया गया। पिल्लाई ने अपने राजपाल लागा नेशन एमर्जनसी के बाद 1970 से ही बीजेपी बीजेपी में राश्री उपाध्यक्ष और नैशनल सेकरेटी के पद पर रह चुके हैं। पांच दशक से ज्यादा समय से पार्टी से गहरे जुडाओ की वजह से ही उन्हें 27 अगस 2021 को मनीपुर के राजपाल की जिमेदारी दी गई। और अब बात चुनावी राज उत्र साल 2002 की बात है भारतिय सेना के पूर्व उप्रमुख गुर्मीट सेंग एक प्रतिनिधी मंडल के साथ भीजिंग गया थे इस दौरान दोनों सेनाओं को अपने मैप साजा करने थे हिमाचल उत्राखंड और लद्दाग दोनों देश्यों के बॉर्डर मैप में अलग अलग के बीच उन्होंने साथ बार चीन का दौरा कर मामले को निप्टाने का प्रयास भी किया राजपाल बेबी रानी मौरिया के स्तीफे के बाद 15 सितंबर 2021 को लेटिनेंट जनरल गुर्मीत सिंग को त्राखंड का गवर्नर बनाए पहली बार आर्मी बैग्राउंड वाले एक पसकत आप